हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं KP Sharma आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel the KP Sharma पर। This series important for UPSC, UPSSSC, SSC, banking, defence and teaching exams also. So let's begin. हम लोगों का टॉपिक है यूरोपियों का आगमन और कंपनियों का आगमन। ठीक है, तो देखेंगे हम लोग यूरोपियों का आगमन कब कब यूरोपीय सबसे पहले कौन आया और सबसे बाद में कौन गया। तो यूरोपियों में सबसे पहले आए थे पुर्तगाल। कौन आया था? पुर्तगाल आए थे। ठीक है, फिर उसके बाद डच आए। ठीक, डच के बाद कौन आया? अंग्रेज आए, और अंग्रेज के बाद डेनमार्क, और फिर क्रमशः डेनमार्क के बाद कौन आया? फ्रांसीसी। तो ये यूरोपियों का आगमन का क्रम है। सबसे पहले पुर्तगाल, फिर डच, फिर अंग्रेज और फिर डेनमार्क और फ्रांसीसी। तो याद कैसे रखेंगे? तो देखिए, पीडीएफ आप लोग एक फाइल जानते हैं, पीडीएफ। तो सबसे पहले कौन आया? पुर्तगाल आए। ठीक है, फिर कौन आया? फिर डी से डच आए, और डी के बाद होता है ई, तो ई से कौन आ जाएगा? इंग्लिश यानी अंग्रेज आए। ठीक है, फिर अंग्रेज के बाद फिर यही डी आपको फिर से वापस रख देना है यहाँ पे, तो डेनमार्क आए, और एफ से क्या हो जाएगा? फ्रांसीसी। तो सबसे पहले कौन आया? पुर्तगाल आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए, और फिर से डेनमार्क आए, और फिर आपका फ्रांसीसी आए। ठीक है, तो ऐसे आप याद रख सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज और मैं बताना चाहूंगा कि पुर्तगाल जो है वो सबसे पहले आए भी थे और सबसे बाद में गए भी थे। तो फिर बढ़ते हैं हम लोग अगले पे, तो कंपनियों का स्थापना क्रम। तो कंपनी जो है हमारे भारत देश में जो यूरोपीय कंपनियां थीं, तो वो कब आई और किसने सबसे पहले किस सन में अपनी कंपनी स्थापित की। तो सबसे पहले पुर्तगाल आए थे। ठीक है, उन्होंने चौदह सौ अट्ठानवे में अपनी कंपनी स्थापित की भारत में। फिर अंग्रेजों ने सोलह सौ में स्थापित की अपनी कंपनी, और डच हैं, फिर डच ने कब की? तो सोलह सौ दो में की, और डेनमार्क ने सोलह सौ सोलह में अपनी कंपनी स्थापित की, और फ्रांस जो फ्रांस से लोग आए हुए थे, मतलब फ्रांसीसी जो थे, उन्होंने अपनी कंपनी सोलह सौ चौंसठ में स्थापित की। ठीक है, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इसमें से क्वेश्चन जो है exam में, हर exam में पूछे जाते हैं, चाहे state pcs हो चाहे कोई भी exam हो आपका। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।